कॉइन्स अर्थात सिक्कों के ऊपर जितने तरह के सवाल हैं, आज सारे सवालों को निपटेंगे और ये एनिमेशन का हम थोड़ा सा हल, मदद लेंगे जिससे सह, हर सवाल को हम सहजता के साथ समझ सकें। देखिए ये सवाल किस एग्जाम पे नहीं आते हैं, रेलवे बोलिए, SSC बोलिए, Bank बोलिए, UPSC बोलिए, State level एग्जाम बोलिए, Police बोलिए, पटवारी बोलिए, हर जगह ये आते हैं। तो चलिए आधे घंटे के वक्त में सारे सवालों को हम कर लेते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। 2020 के एमटीएस के छात्रों को ये सवाल ने बहुत परेशान किया था, क्योंकि इसका जो मेन परेशान होने वाला जगह जो था, ये बोला दस रुपये और पांच रुपए, ठीक है ना, दस रुपये और पांच रुपये, पांच रुपये और एक रुपये, एक रुपये और दस रुपये के उत्पादों का अनुपात three is to four is to six है। साधारणतः क्या होता है, दस रुपये के और पांच रुपये और एक रुपये का अनुपात बोला जाता है, यहाँ उत्पादों का अनुपात है। इस मामला को चलिए हम समझते हैं। पहले बोला है दस रुपये और पांच रुपये, तो दस रुपये के हम ए नोट पकड़ लेते हैं, पांच रुपये के हम बी नोट पकड़ लेते हैं। फिर हम ऐसा करते हैं, पांच रुपये और एक रुपये का बोलता है तो पांच रुपये के बी नोट का, कि पांच रुपये का बी नोट यहाँ भी पकड़ा है, और सी का हम एक रु, एक रुपये का सी नोट पकड़ लेते हैं, ठीक है। फिर हम पकड़ते हैं क्या कि इसने तीसरा दिया है, आ, ये देखिए एक रुपये और दस रुपये, तो एक रुपये का सी नोट पकड़ा है और दस रुपये का हमने ए नोट पकड़ा है। अब ये जो इस इस तरह जो पैसे सजाए गए हैं, इसका अनुपात बोलता है three is to four is to six. अब जरा हम पहले ए गुने बी बटे बी गुने सी का अनुपात क्या होगा, थ्री इज टू फोर, यही बोला हुआ है ना, तो हम इसको लिखते हैं ए गुने बी बटे बी गुने सी। अब देखिए बी बी स्ट्राइक आउट हो गया, ए बटे सी बराबर तीन बटे चार आ गया, तो हमें मिल गया ना यहां से। देखिए ए कित, के कितने नोट हैं, तीन हैं, तो सी के चार नोट होंगे। तो हम इसको लिख सकते हैं, हमें जो इससे काट के मिला है, ए के अगर तीन नोट होंगे तो सी के चार नोट होंगे, ठीक है ना। अब दूसरा बोलता क्या है, बी गुने सी बटे सी गुने ए, ये फोर इस टू सिक्स है। तो देखिए यहाँ सी सी कट जाता है, बी बटे ए आता है, और चार बटे छः है, दो से कटेगा तो तीन दूनी छः, दो दूनी चार। अब देखिए ए तीन है, यहाँ भी ए तीन है, तो बैलेंस हो गया। तो देखिए अब जब ए तीन होगा तो सी चार होगा, यहाँ बोला हुआ है, और ए जब तीन होगा तो बी दो होगा, तो मतलब समझ गए यहाँ पे दो होगा। तो हमें ये समझ में आ गया नोटों का अनुपात क्या है, नोटों के संख्याओं का अनुपात। मतलब अगर तीन दस रुपए के एट तो दस रुपया है, अगर दस रुपए के तीन नोट हैं तो पांच रुपए के दो नोट हैं, एक रुपए के चार नोट हैं। यही तो मतलब हुआ, क्या है कि दस रुपए के तीन नोट, पांच रुपए के दो नोट, एक रुपए के चार नोट। अगर हम इसके मूल्य को जोड़ते हैं तो दस रुपए के तीन नोट तीस रुपया, पांच रुपए के दो नोट दस दस रुपया, एक रुपए के चार नोट चवालीस रुपया, चार रुपया, जोड़ेंगे तो चवालीस रुपया। मतलब हर चवालीस रुपए में आपका जो है दस रुपए के तीन नोट होंगे, पाँच रुपए के दो नोट होंगे, एक रुपए के चार नोट होंगे। लेकिन ये बोलता है हजार रुपए में होगा, मतलब थैली में हजार रुपए हैं। तो इस तरह चौवालीस के बंडल जो है कितने बनेंगे, तो हमको हजार को चौवालीस से भागा देना होगा। चौवालीस से अगर हजार को बांट देंगे तो पूरा पूरा भाग बाईस बार जाएगा। ये हमारी जरूरत नहीं है, अवशेष को कुछ नहीं करना है। तो हमें समझ में आ गया कि हजार से कम क्या होगा, अगर हम बाईस को चौवालीस से गुना करते हैं वही रकम जो होगा वो क्या होगा, नौ सौ अड़सठ रुपया। ये दूसरा तरह से कहें, तीन रुपए, ये दस रुपए के तीन नोट, पांच रुपए के दो नोट, एक रुपए का चार नोट का अगर एक बंडल चौवालीस रुपया का बनता है, इस तरह के बाईस बंडल जो है उस आदमी के पास थे जिसका पूरा जो कीमत था नौ सौ अड़सठ रुपया था। ये इसका आंसर हुआ। तो देखिए ये सवाल जो है अगर आप पहले नहीं किए हैं तो करना मुश्किल है। सरकारी नौकरी की ख्वाहिश रखते हैं लेकिन गणित के चलते आपका ये हो नहीं रहा है, कंपटीशन क्रैक नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए इसके दो मुद्दे हो सकते हैं, या तो आपके लर्निंग साइकिल में प्रॉब्लम है या आपको रिटेनिंग साइकिल, मतलब गणित तो समझ तो लिया, सब तो कर लिया, लेकिन परीक्षा हॉल में जीरो बटे जीरो। अब देखिए लर्निंग साइकिल में भी बहुत सारे फेज हैं जो आपके लर्निंग प्रोसेस, गणित जो सीखने की आपकी प्रक्रिया है उसमें प्रॉब्लम है। इसको डीएलसी या डीएलपी कहते हैं। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इसमें सोलो प्रॉब्लम क्या होता है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है उसे समझना है, और सोलो प्रॉब्लम से सॉल्यूशन लर्निंग कैसे किया जाता है, सॉल्यूशन लर्निंग में सेल्फ प्रैक्टिस कैसे किया जाता है, और अगर डाउट्स तैयार होते हैं तो डाउट्स के क्लियरेंस कैसे होते हैं, ये सारा चीज़ को समझना है। रिटेनिंग साइकिल मतलब आपने एक बार गणित सीख लिया तो एग्जाम हॉल तक कैसे लेके जाएंगे, इसके लिए पिक्टोरियल रिकॉल क्या है, और जो प्रैक्टिस प्रैक्टिस बोलते हैं प्रैक्टिस रिकॉल क्या है, शॉर्ट टर्म प्रैक्टिस क्या होता है, लॉन्ग टर्म रिकॉल क्या होता है। इन मुद्दों को अगर सही रूप से समझ जाएंगे तो समझ लेंगे गणित के चलते आपका कभी कोई सरकारी नौकरी नहीं मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है। नब्बे दिनों में गणित को लेके आप यहां तक कि सीएचएसएल लेवल को भी तोड़ सकते हैं, ये मेरा वादा है। और इसके लिए मुझे वो स्टूडेंट चाहिए जो सही में इसको जानकर अपनी भलाई करना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर दिया है, ये वीडियोस हैं free cost, free of cost है, ऐसा कोई पैसे वैसे नहीं है इसमें, लेकिन मैं उनको ही देना चाहता हूं जो सही में खुद का कल्याण करना चाहते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। इस सवाल में बोला गया एक थैले में बारह इस टू ग्यारह इस टू थर्टीन के अनुपात में भिन्न प्रकार के पुराने सिक्के हैं जिनके मूल्य क्रमशः तीन रुपये, मतलब तीन रुपये के बारह सिक्के हैं तो चार रुपये के ग्यारह सिक्के हैं और पांच रुपये के तेरह सिक्के हैं। यदि सिक्कों का मूल्य पाँच सौ अस्सी रुपया हो तो तीन रुपए के मूल्य वाले सिक्कों की कुल संख्या, तीन रुपए के मूल्य वाले सिक्कों की कुल संख्या निकालनी है। ये आरपीएफ में क्वेश्चन था। तो चलिए पहले हम क्या देखते हैं, बारह बारह ग्यारह तेरह के अनुपात में सिक्के हैं तो उसका मूल्य क्या होगा। बारह को तीन से गुना किया तो हमारा क्या हुआ, छत्तीस होगा, ठीक है ना। चार को ग्यारह से गुना किया तो चौवालीस होगा। तेरह का पांच रुपए के तेरह कॉइन है तो पैंसठ होगा, और टोटल को जोड़ेंगे तो एक सौ पैंतालीस रुपया होगा। जो हमें बताया गया उस हिसाब से हम देखें कि हम बंडल बनाते हैं तो एक सौ पैंतालीस रुपया, लेकिन हमें यहाँ बोला गया है पुराना सिक्का पाँच सौ अस्सी रुपया है, तो हम सोचते हैं कि भैया एक सौ पैंतालीस का कितना गुना पाँच सौ अस्सी होगा। तो हम जानते हैं पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी होता है, और चार एक सौ को चार से गुना करेंगे चार सौ, और एक सौ अस्सी मतलब पाँच सौ अस्सी, मतलब एक सौ पैंतालीस का चार गुना पाँच सौ अस्सी होता है। अब देखिए हमारे पास जो है बारह सिक्के का छत्तीस रुपया होता है, लेकिन इसका चार गुना करेंगे तभी पाँच सौ अस्सी रुपया होगा। क्या कि पाँच सौ अस्सी रुपये में तीन रुपये का सिक्का कितना पूछा गया है, तो सीधा सीधा है कि हमारा जो बारह रुपये का बारह सिक्का जो था जिससे हमें एक सौ पैंतालीस रुपया पैदा होता है, उसका चार गुना कर लेना होगा। तो मतलब बारह रुपए के जो है अड़तालीस सिक्के जो हैं वो उस थैले में थे। तो इस तरह से इसका आंसर जो है आपका डी हुआ। तो आशा करता हूं कि इस सवाल को समझ गए हैं, लेकिन प्रैक्टिस जरूरी है। इस सवाल में देखेंगे कि बोला गया एक बैग में एक रुपया पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के पाँच अनुपात छः अनुपात सात के अनुपात में है। फिर बोलता है यदि बैग में कुल तीन सौ बारह रुपये हैं, प्रत्येक प्रकार के कुल सिक्कों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब ये जो है, ये जो कॉइन्स हैं इस अनुपात में है, और पूछता है कि तीन सौ बारह रुपया है तो कुल सिक्के कितने होंगे। देखिए काफी बेसिक क्वेश्चन है, हम अगर सिक्कों की सवाल करते हैं तो यहीं से शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है कि हम बेमतलब का कैलकुलेशन नहीं हो, इसके लिए इसको जो है हम दशमलव में नहीं लेंगे। हम इसे कैसे लेंगे, एक रुपया तो एक ही रुपया है, पचास पैसे को क्या लिखेंगे, एक बटे दो रुपया, आधा रुपया है, ठीक है ना, पचास पैसा। उसी तरह पच्चीस पैसे को हम लेंगे तो पच्चीस पैसे को लिखेंगे हम एक बटे चार रुपया। ऐसा क्यों? देखिए दो और चार का एलसीएम क्या होगा, चार, तो हमने एलसीएम चार बना दिया। क्यों किया? क्योंकि ये जो भिन्न में है सबको चार से गुना कर दूंगा तो ये चार होगा, ये भी चार है तो ऊपर अगर चार से सबको गुना कर रहे हैं ना तो दो से काट देंगे तो दो हो जाएगा, ये चार से चार को काटेंगे तो एक हो जाएगा, मतलब भिन्न वाला मैटर खत्म हो जाएगा।
अब हमें बोला है पाँच छः सात के अनुपात में है, तो ये एलसीएम जो मेरा निकला ना, इससे हम पाँच छः सात के अनुपात को गुना कर देंगे, यही इसका ट्रिक्स है, ठीक है ना। तो अगर मैं पाँच छः सात को चार से गुना करूंगा तो क्या होगा, चार पचे बीस, चार छह चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, तो मामला यही आएगा ना, बीस अनुपात चौबीस अनुपात अट्ठाईस, ठीक है। अब बीस अनुपात चौबीस अनुपात अट्ठाईस का मतलब क्या है, एक रुपये का बीस सिक्का होगा तो बीस रुपया होगा, अगर चौबीस सिक्का है पचास पैसे का तो बारह रुपया होगा, अट्ठाईस सिक्का अगर चौवन्नी का है तो चार सत्ते अट्ठाईस, एक बटे चार होता है ना, तो चार से इसको अट्ठाईस को भागा देंगे तो सात रुपया, तो कुल उनचालीस रुपया होता है। ये पाँच छः सात को एलसीएम से गुना करने के बाद सीधा सीधा आता है देखिए उनचालीस रुपया, लेकिन है तो यहाँ तीन सौ बारह रुपया, ठीक है ना। तो हमको ये दिख रहा है अगर इसको आठ से गुना करेंगे, आठ नौ बहत्तर का दो हाथ में रहा सात, तीन अठे चौबीस और सात इकतीस, मतलब ऐसे उनचालीस रुपए का अगर आठ गो बंडल होगा तो ये तीन सौ बारह हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है आठ गो बंडल का मतलब बीस रुपए का भी आठ होना चाहिए, बारह रुपया भी, बारह रुपया को भी आठ से गुना कर दिया, सात रुपये को भी आठ से गुना कर दिया, तो उनचालीस रुपया तीन सौ बारह हो गया, ठीक है ना। अब इसका मतलब बीस रुपये का जो है, बीस रुपये, एक रुपये का कॉइन बीस गो था, अब आठ गुना कर देंगे तो क्या होगा, एक सौ साठ हो जाएगा। अठन्नी का जो है चौबीस तो कॉइन था, उसको आठ से गुना करेंगे तो क्या होगा, चार आठ बत्तीस, एक सौ बिरानवे हो जाएगा। फिर देखिए अट्ठाईस को अगर हम गुना करेंगे तो बीस अठे एक सौ साठ और आठ अठा चौंसठ, मतलब आपका दो सौ ये आ जाएगा। तो हमको कॉइन का कुल संख्या निकालना है, तो हम कैसे निकालेंगे, ये देखिए बीस को आठ से गुना कर दिए एक सौ साठ, चौबीस को आठ से गुना किया तो एक सौ बिरानवे कॉइन, अट्ठाईस को चार से गुना किया तो दो सौ चौबीस कॉइन, तो कुल कॉइन कितना हो गया पाँच सौ छिहत्तर कॉइन। या ऐसे भी बोल सकते हैं बीस और चौबीस और अट्ठाईस को जोड़े तो बहत्तर, बहत्तर का क्या आठ बंडल है, बहत्तर कॉइन का आठ बंडल मतलब पाँच सौ छिहत्तर कॉइन। तो इस तरह से पाँच सौ छिहत्तर जो है इसका उत्तर हो गया। आशा करता हूं कि इस सवाल को आप एकदम सही रूप से समझ गए होंगे। ये सवाल आरआरबी में आया हुआ था। एक बैग में पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के सिक्के नौ अनुपात पाँच अनुपात छः में है, जिसकी राशि तीन सौ सत्रह रुपया पचास पैसा है, पच्चीस पैसे के सिक्कों का संख्या ज्ञात कीजिए। ये वही सवाल है जो पहले किया है, लेकिन थोड़ा सा चेंज है। अब वहां आप अटक नहीं जाइए, इसलिए सवाल को दिया। पचास पैसे तो हम इसको क्या लिखेंगे, एक बटे दो, आधा रुपया। पच्चीस पैसे को क्या लिखेंगे, एक बटे चार रुपया, ये पहले भी कर चुके हैं हम। दस पैसे को क्या लिखेंगे, आपका एक बटे दस रुपया, ये तो हो गया। अब देखिए इसका जो है हमें एलसीएम निकालना है, तो हम जानते हैं कि बीस अगर लेंगे तो दस भी काट देगा, चार पच्चीस बीस भी काट देगा, दो भी काट देगा, दो दस बीस, तो हमने एलसीएम बीस ले लिया। अब जब एलसीएम बीस ले लिया, हमें इस अनुपात को फिर से मॉडिफाई करना है, हमें इसको बीस से सबको गुणा कर देना है। तो चलिए हम इस बीस से सबको गुणा कर देते हैं। तो क्या हुआ, बीस नवा एक सौ अस्सी, बीस पच्चीस सौ और बीस छक एक सौ बीस, ये सिक्कों की संख्या है, ठीक है ना। ये अब देखो, लेकिन हमें बोला है कि सारे सिक्के मिलके तीन सौ सत्रह रुपये पचास पैसे हैं। अब हमें इस अनुपात का मूल्य निकाल के देखना होगा, ये तीन सौ सत्रह रुपया पचास पैसे होते हैं या नहीं। तो हमने एक सौ अस्सी सिक्के अगर पचास पैसे हैं के, तो मतलब आधे होंगे, एक बटे दो ना, एक सौ अस्सी सिक्के का नब्बे रुपया होगा। अगर सौ सिक्के पच्चीस पैसे के हैं तो इसका मतलब पच्चीस रुपया होगा, और एक सौ बीस सिक्के अगर दस पैसे के हैं तो बारह रुपया होगा, जोड़ेंगे तो एक सौ सत्ताईस रुपया। लेकिन हमें तो बोल रहा है कि बैग में तीन सौ सत्तर रुपये, सत्रह रुपया पचास पैसे हैं, तो मतलब इस एक सौ सत्ताईस के कॉइन्स के एक बंडल नहीं है, दो चार बंडल है। अब हमें पता करना है कि ये तीन सौ सत्रह रुपया पचास पैसा कितना है। तो देखिए सबसे पहले है इस पॉइंट फाइव के दशमलव को हटाने के लिए पहले इसे दो से गुना करेंगे, ध्यान से सुनेंगे नहीं तो आप प्रॉब्लम में आ जाएंगे। तो जब भी यहां पे दशमलव होता है, दशमलव को हटाने के लिए जिस संख्या से गुना करना है उस संख्या से गुना कर दीजिए। तो यहां जैसे गुना किया छह सौ पैंतीस रुपया। अब हम देख, देखने की कोशिश करते हैं एक सौ सत्ताईस रुपये का कितना गुना छह सौ पैंतीस हो सकता है। तो हम ये देख रहे हैं पांच सते पैंतीस का पांच, हाथ में रहा तीन, पांच दूनी दस, तीन तेरह का तीन, हाथ में रहा एक, पांच, पांच एकम पांच और एक छः, मतलब एक सौ सत्ताईस रुपये का पांच गुना है। ये तो हमें समझ में आ गया। लेकिन महाशय हम छह सौ पैंतीस रुपया देख रहे हैं, ओरिजिनल तो पैसा तीन सौ सत्रह रुपया पचास पैसा था, इसके से दशमलव को हटाने के लिए हमने इसे दो से गुना किया था, तो मतलब हकीकत में पांच से पांच गुना नहीं है, ढाई गुना है, मतलब पांच बटे दो गुना है, ठीक है ना। हमने दो से गुना किया था इसलिए दो से भागा दे दिया। तो हमें ये समझ में आ गया कि अब है कि पच्चीस पैसे के सिक्के कितने होंगे, वो हमें निकालना है। तो देखिए हमें पच्चीस पैसे के तो एक सौ सिक्के की बात हुई थी, ठीक है ना। अब 100 सिक्का में क्या आता था आपका, आता था 127 रुपया। अब 635 करने के लिए 100 को हमें पाँच बटे दो से गुना करना होगा, ठीक है ना। क्या है कि हम 127 को पाँच बटे दो से गुना करते हैं तो 635 रुपया आता है, 317 रुपया 50 पैसा है, थैली में 317 रुपया 50 पैसा है। इस तरह हमें पता चल गया कि ये जो आपका जो है 25 पैसे के जो कॉइन है वो 250 कॉइन थे, ठीक है ना। तो देखिए इन सारे सवालों को जितना हल्का लगता है करते वक्त में थोड़ा कंफ्यूजन हो भी सकता है, एक दो बार प्रैक्टिस होना अत्यावश्यक है। ये जो सवाल आप देख रहे हैं SSC सीजीएल मेंस 2022 में आया था। 25 पैसे, 50 पैसे, 2 रुपए, 5 रुपए की सिक्कों की संख्याओं का अनुपात five is to four is to three is to one है। यदि सिक्कों की कुल राशि दो सौ पचासी रुपए है तो 25 पैसे और 5 रुपए के सिक्कों के मध्य अंतर क्या होगा। अब इसने अंतर पूछा है तो सबसे पहले 25 पैसे को हम जानते हैं रुपए में लिखेंगे तो एक बटे चार हो जाएगा, 50 पैसे को लिखेंगे तो हम ये एक बटे दो हो जाएगा, 2 रुपया तो 2 ही रुपया रहेगा, भिन्न में चेंज नहीं होगा, 5 रुपया भी 5 ही रुपया रहेगा। अब जब ऐसा सिचुएशन आता है, पिछले चार सवालों में देखें, हम पहले एक एलसीएम लेके एक ऐसी संख्या ले लेते हैं जिससे ये जो भिन्न हट जाए, तो 4 और 2 का एलसीएम क्या होगा, 4 होगा, तो हमने एलसीएम 4 ले लिया। अब 4 से क्या है, ये अनुपात जो हमें दिया गया है सबको हम गुणा कर देंगे बैलेंस करने के लिए, ठीक है ना। अब 5 4 3 1 को हम 4 से गुणा करेंगे तो बराबर चार पचे बीस, चार चौके सोलह, चार तिया बारह, चार एकम चार, यही अनुपात आके निकलेगा, ठीक है ना। ये अनुपात जो है सिक्कों का अनुपात है। 25 पैसे के 20 सिक्के, 50 पैसे के 16 सिक्के, 2 रुपए के 12 सिक्के, 5 रुपए के 4 सिक्के, तो मूल्य के हिसाब से कितना होगा। अब देखिए 50 पैसे के 20 सिक्के मतलब 5 रुपया होगा, 50 पैसे के 16 सिक्के मतलब 8 रुपया होगा, 2 रुपए के 12 सिक्के मतलब 24 रुपया होगा, 5 रुपए के 4 सिक्के मतलब पांच चौके बीस, टोटल होगा 57। लेकिन यहां कुल राशि तो 285 बोला जा रहा है, तो हमें देखना है 57 को किससे गुणा करेंगे कि 285 होगा। देखिए एक ही टाइप है, कोई अंतर तो ज्यादा आप नहीं रहे, तो पच, पच, संतावन को अगर 5 से गुणा करेंगे 285, तो कहने का मतलब ये 57 का अगर हम एक बंडल बनाते हैं कॉइन का, तो ऐसे 5 बंडल थे इस 285 रुपए में। सीधा सीधा तर्क यही है। तो आप भी समझ गए। अब हमें पूछा है 25 पैसे और 5 के सिक्कों की संख्या का अंतर क्या है। अब देखिए 25 पैसे के बीस सिक्के होते हैं और कितना है, पाँच रुपए के, पाँच रुपए के चार, इसमें से गुण हटाते हैं तो सोलह होगा, बीस से चार घटाएंगे तो सोलह होगा ना, सोलह का पांच गुना क्या होगा, अस्सी होगा। इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं। हमें अंतर पूछा है तो अच्छा पहले हमने सिक्कों का संख्या लिख दिया, ठीक है ना, दो सौ पचासी का। तो हमारा क्या है, हमने बीस को पांच से गुना करके सौ सिक्का हो गया, मतलब दो सौ पचासी रुपए में, ठीक है ना। सोलह को पांच से गुना के अस्सी हो गया, बारह को पांच से गुना किया तो साठ हुआ, चार को पांच से गुना किया तो बीस हुआ। अब हमें ये सौ किसको दिखा रहा है, पच्चीस पैसे के सिक्के को, और हमें पच्चीस पैसे और पांच रुपए के सिक्के, पांच रुपए का बीस है, सौ है, सौ से बीस घटाया तो वो भी आपका अस्सी कॉइन्स ही हुआ। हमने वैसे भी कैलकुलेशन किया कि बीस से चार घटाया सोलह, सोलह को पांच से गुना किया, कहे कि ऐसे पांच बंडल हैं तो एक बंडल में सोलह कॉइन का डिफरेंस आता है पचास पच्चीस पैसे और पांच रुपए के सिक्कों में, और उसका पांच गुना कर दे तो सोलह पच्चीस अस्सी कॉइन्स हुआ। तो जैसा आपको सही लगे वैसा आप कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि चीज़ें देखिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी नहीं है, और एनिमेशन में क्या होता है कि चीज़ें और ज़्यादा आसान हो जाता है, लेकिन प्रैक्टिस ज़रूरी है। इस सवाल को देखें, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये की जो नोट है, अब देखिए यहाँ पे दो अनुपात दिया, ग्यारह इस टू आठ, दस इस टू सात, मतलब ये तीन नोटों का एक अनुपात नहीं दिया हुआ है, दो अलग अलग नोट अनुपात दिया हुआ है। पांच रुपये और दस रुपये के नोटों के बीच में अनुपात अलग से दे दिया है, दस रुपये और बीस रुपये के नोटों का अनुपात अलग से दे दिया है, और हमें एक ही बैग में ये तीनों नोट रखे हुए हैं। तो मतलब क्या है, पहले ये जो दो अनुपात दिया है उसे एक अनुपात में चेंज करना होगा। तो देखो ग्यारह इस टू एट जो बोल रहा है वो क्या बोल रहा है, पांच रुपए का और दस रुपए का। तो पांच रुपए और दस रुपए का अनुपात क्या है, ग्यारह बटे आठ, यही बोला है ना, ठीक है ना। और दूसरा बोल रहा है दस दस रुपए और बीस रुपए। तो देखो हमने एक को चूंकि इधर भी दस है इधर भी दस है, तो इसके लिए दस को रिप्रेजेंट कर रहा है संख्या को लाल किया, क्योंकि बैलेंस मुझे यही करना है। अब देखिए इसको समझते हैं। अब देखिए दस और सात के नोटों का जो अनुपात है ये दस और बीस का, तो दस रुपए के दस नोट होते हैं तो बीस के सात नोट होते हैं, यही बात है। अब देखो इन दोनों अनुपातों को अगर एक साथ करना है, मतलब पांच, दस और बीस, तो देखो यहां पर जब दस रुपए का दस नोट बोल रहा है, यहां दस रुपए का आठ नोट बोल रहा है। अब हम जानते हैं कि दस और आठ का एलसीएम क्या होगा, चालीस होगा। क्या कि चालीस पांच अठे चालीस, दस चौके चालीस, लेकिन इसको चालीस करेंगे तो इसको भी तो बैलेंस करना होगा ना, तो हम क्या करेंगे, आठ को हमने पांच से गुना कर दिया तो ऊपर को भी पांच से गुना करना होगा, ठीक है ना, क्योंकि काटेंगे तो फिर ग्यारह बटे आठ ही हो जाएगा। लेकिन इस प्रकरण में क्या हुआ, इधर भी हमने चार से गुना किया, इधर भी हमने चार से गुना किया, अब ये बैलेंस हो गया। क्यों? देखो भाई, दस रुपए का नोट यहां भी चालीस है, यहां भी दस रुपए का नोट चालीस है, तो मतलब ये बैलेंस हो गया। कैसे, अब कैसे लिखेंगे हम? हम पांच रुपए, दस रुपए और बीस रुपए के नोट का अनुपात जो है, जो मुझे अलग अलग से दिया था, अब क्या लिखेंगे हम? पांच रुपए का नोट कितना है, देखो ग्यारह पचे पचपन, दस रुपए का नोट कितना है चालीस, बीस रुपए का नोट कितना है अट्ठाईस, यही हम लिखेंगे ना, पचपन चालीस अट्ठाईस, ठीक है ना। पांच रुपए का नोट पचपन है, दस रुपए का नोट चालीस है, बीस रुपए का नोट अट्ठाईस है। तो अगर इस कॉम्बिनेशन में होता है, पांच रुपए का पचपन नोट का कितना वैल्यू होगा, दो सौ पचहत्तर रुपया। चालीस नोट अगर दस रुपए के कितना वैल्यू होगा, चार सौ रुपया। बीस रुपए के अट्ठाईस नोट हैं तो कितना वैल्यू होगा, पांच सौ साठ रुपया। इन सबको जोड़ोगे तो क्या होगा, बारह सौ पैंतीस रुपया। लेकिन बोल क्या रहा है कि बैग में सैंतीस सौ पांच रुपए हैं। तो आप जानते हो हम करते क्या हैं, सैंतीस सौ पांच लिखा। अब हम सोचते हैं कि भैया सैंतीस सौ पांच जो है वो बारह सौ पैंतीस से कितना गुना करेंगे, तो बारह सौ पैंतीस को तीन से गुना करेंगे तो सैंतीस सौ पांच होगा। तो मतलब तीन गुना हुआ। हमें पूछा क्या गया है, दस रुपयों के नोटों की संख्या। तो हमारा तीन गुना मतलब ये जो दस रुपए के चालीस नोट हैं इसका तीन गुना होना होगा सैंतीस सौ पांच, क्योंकि बारह सौ पैंतीस के तीन बंडल होते हैं तभी सैंतीस सौ पांच बनता है। तो चालीस को तीन से गुना करेंगे तो एक सौ बीस नोट होगा। तो मतलब है कि उस बैग में सैंतीस सौ पांच में दस रुपए के नोटों की संख्या जो थी वो एक सौ बीस था। तो आशा करता हूं कि सारा चीज आप समझ चुके हैं, कहीं किसी तरह का द्वंद्व या कंफ्यूजन नहीं रहा होगा आपको। इस सवाल को देखें, एक बॉक्स में एक रुपए के सिक्के, दो रुपए के सिक्के और दस रुपए के सिक्कों का मूल्य पंद्रह सौ साठ है। अभी तक जो हमने किया हुआ था, सिक्के किस अनुपात में वो बोला जाता था, ठीक है ना। यहां मूल्य बोल दिया पंद्रह सौ साठ है और बोला है सिक्कों का संख्या समान है, हम्म, you, UP police का है। बक्से में दस रुपए के सिक्कों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। सवाल में थोड़ा सा ट्विस्ट है लेकिन बहुत ही हल्का सवाल है। सिक्कों का संख्या समान है मतलब अनुपात क्या होगा? सिक्कों का संख्या समान है तो ये बोल रहा है one is to one is to one, मतलब अगर एक रुपए का एक सिक्का है तो दो रुपए का भी एक सिक्का होगा, दस रुपए का भी एक सिक्का होगा, तो हम जोड़ते हैं तो तेरह रुपए। लेकिन हमें बोलता है कि भैया मूल्य तो पंद्रह सौ साठ है, ठीक है ना। तो अब तक तो हम समझ ही गए हैं। अब हम देखते हैं कि भैया तेरह को अगर पंद्रह सौ साठ से भाग देते हैं तो देखो तेरह एक कम तेरह, पंद्रह से तेरह घटाओगे तो दो होगा, तो छब्बीस हो गया, तेरह दूनी छब्बीस। तो हमें समझ में आ गया एक सौ बीस गुना अगर तेरह का होगा, ठीक है ना, तो मतलब ये एक रुपए, दो रुपए और दस रुपए के जो एक एक सिक्के हैं, इससे तेरह रुपया होता है। इस तेरह रुपया को एक सौ बीस बंडल बना दिया जाए तो पंद्रह सौ साठ रुपया होता है। अब दस रुपए का एक सिक्का है एक बंडल में, और एक सौ बीस बंडल में क्या होगा, एक सौ बीस सिक्के होंगे। तो दस रुपए के सिक्के जो है हमें एक सौ बीस कॉइन्स होंगे। यही तो इसका उत्तर है। आशा करता हूं कि इस सवाल को आप एकदम संपूर्ण रूप से समझ चुके होंगे। ये SSC जीडी 2023 का है। देखिए जीडी लेवल में भी एक ट्विस्ट है, ऐसा लिए ट्विस्ट जो है पहले भी आते हैं लेकिन ये कम आते हैं, तो इसलिए इस पर चर्चा कम होता है। 615 सिक्कों में एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, उनके मूल्य क्रमशः तीन is to five is to seven के अनुपात में है। अभी तक जो हमने सवाल किया था उसमें क्या था, सिक्कों के संख्या का अनुपात था। इसमें क्या बोला है, मूल्य का अनुपात बोला है, ठीक है ना। अगर तीन रुपए के, तीन रुपए का, आ, आ, तीन रुपए के मतलब एक रुपए के तीन रुपए के बराबर सिक्का होते हैं तो पांच रुपए का पचास पैसे के बराबर सिक्के होते हैं, पच्चीस पैसे का सात रुपए के बराबर सिक्के होते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, 615 सिक्के, अभी तो ये पहले दिमाग में रखना होगा, 615 कॉइन्स हैं। अब हमें बोला है कि three is to five is to seven, मतलब तीन रुपया, पांच रुपया, सात रुपया। अब देखिए एक रुपये का होगा तो कितना होगा, तीन सिक्का होगा। पांच रुपया है तो पचास पैसे के दस सिक्के होंगे, और अगर सात रुपया होगा तो पच्चीस मतलब एक बटे चार मतलब चार सत्ते अट्ठाईस सिक्के होंगे। मतलब सिक्के कितने हुए, दस तीन तेरह और अट्ठाईस उनचालीस सिक्के, सौ इकतालीस कॉइन्स। इस मूल्य के अनुपात में अगर सिक्कों की संख्या होगी इकतालीस कॉइन, लेकिन मुझे बोला कि भैया 615 कॉइन्स हैं, तो हमें कितना गुना सोचना होगा। तो हमने देखा पंद्रह कम पंद्रह का पांच, पंद्रह चौके साठ और इकसठ, मतलब पंद्रह गुना है। अब हमें बोलता है कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, हमने ये जाना कि 615 कॉइन्स जो है, 41 कॉइन्स के 15 बंडल बने हुए हैं और एक बंडल में अगर 50 पैसे के 10 कॉइन्स हैं, हमें 50 पैसे के कुल सिक्कों की संख्या बोलना है, तो 10 को 15 से गुना करेंगे तो क्या होगा, 150 कॉइन्स हैं। तो कहने का मतलब है कि 50 पॉइंट्स के कितने, 50 पैसे के कितने कॉइन्स हैं, तो आंसर होगा 150। तो 50 पैसे के 150 कॉइन्स हैं 615 कॉइन्स के अंदर में। समझ गए होंगे, किसी तरह के कोई कंफ्यूजन जरूर नहीं हुआ होगा आपको। ये सवाल SSC सीएचएसएल का है और ये दम रखता है। बोलता क्या है, एक बैग में 50 पैसे, 25 पैसे तथा 10 पैसे की सिक्कों की संख्या तीन क्रमागत, अरे विशेष नहीं होगा, विषम होगा, ये विषम है। विषम में अभाज्य संख्या के बढ़ते क्रम के अनुपात में बताइए। ये सुन के ही तो लड़के का <laughs> दिमाग उड़ गया होगा पहले कि ये क्या लफड़ा है भाई। बैग में कुल पांच सौ बावन रुपए हैं। यदि 50 पैसे, 25 पैसे, 10 पैसे के सिक्कों की संख्या पलट दी जाए, अब दूसरा लफड़ा, जो अनुपात है उसे पलट दिया जाए, कैसे पलटेगा भैया, ये भी एक समस्या है। तो बैग में कितने कितने कुल कितने रुपए बढ़ जाएंगे, चलिए करते हैं। तीन क्रमागत विषम अभाज्य संख्या बढ़ते क्रम में, तो बीच में से लेने के लिए तो बोला नहीं है, शुरुआत से लेंगे। अभाज्य है, विषम है, तो तीन से शुरू होगा। तो मतलब यहां देखिए छोटा सा एक इंफॉर्मेशन है, तो आपका तीन पांच सात होगा, तीन भी अभाज्य है, पांच भी सात है, सात भी अभाज्य है। और ये क्या है, पचास पैसे, पच्चीस पैसे, दस पैसे सिक्कों के संख्या का अनुपात है। तो इसका मतलब क्या हुआ, पचास पैसे का एक बटे दो का तीन है, पच्चीस पैसा मतलब एक बटे चार, दस पैसा मतलब एक बटे दस, आप भी जानते हैं। तो मतलब एक एलसीएम निकलेगा और वो बीस का होगा। बीस का अगर एलसीएम होगा तो इससे गुणा करना है, ठीक है ना। तो बीस से गुणा करेंगे, बीस तिया साठ, बीस पचे सौ, बीस सते एक सौ चालीस, ठीक है ना। ये क्या है, सिक्कों की संख्या है। और ये सिक्के कितना रुपया जन्म दे रहे हैं, पचास पैसे के सिक्के होगा तो तीस रुपया होगा, चौवन्नी के सिक्के सौ हैं तो पच्चीस रुपया होगा। दस पैसे के सिक्के अगर एक सौ चालीस हैं तो चौदह रुपया होगा, तो जोड़ेंगे तो क्या होगा, सिक्सटी नाइन रुपीज। लेकिन बोला है पांच सौ बावन रुपए, तो सिक्सटी नाइन को किससे गुना करेंगे कि पांच सौ बावन रुपया होगा? तो हम जानते हैं पांच सौ बावन रुपया है तो आठ नवा बहत्तर, आठ से गुना करना होगा, ठीक है। लेकिन अब तो दूसरा नंबर लफड़ा भी है कि बोला कि अब जो है रेशियो को पलटो। चलिए सिक्कों की संख्या को पलट देते हैं उसके रेशियो को। तो हम देखिए पलटने का मतलब है बीच वाला तो रहेगा उसी स्थान पर, एक सौ चालीस इधर आ गया, साठ इधर आ गया, ठीक है ना। तो कहने का मतलब अभी एक सौ चालीस क्या होगा, पचास पैसे के सिक्के हो गए, तो मतलब ये सत्तर रुपया हो गया। सौ सिक्के पच्चीस पैसे के तो पच्चीस ही होंगे, और साठ सिक्के अगर दस पैसे के हैं तो छह रुपए होंगे, तो ये बढ़ के एक सौ एक रुपया हुआ। अब देखिए उनहत्तर से एक सौ एक रुपया हुआ तो कितना बड़ा भाई साहब, ठीक है ना। तो ये बढ़ा जो है एक सौ एक से उनहत्तर बत्तीस, ये एक बंडल का है। हमने उनहत्तर रुपया एक सौ एक रुपया हो जाता है, ये एक बंडल में बत्तीस रुपया बढ़ता है, लेकिन अपने पास तो आठ बंडल है भैया, तो बत्तीस को आठ से गुना कर दिया तो मतलब दो सौ छप्पन रुपया बढ़ जाएंगे। तो इस तरह से दो सौ छप्पन रुपया आंसर होगा। लेकिन इसमें आपने देखा कि स्टेप्स थोड़ा ज्यादा हैं, तो प्रैक्टिस भी एक दो बार ज्यादा ही होना चाहिए, ऐसा नहीं लगता है आपको? अंत में मैं सबसे यही बोलना चाहूंगा, जो भी मैथ प्रॉब्लम से ग्रसित हैं और वो जानना चाहते हैं कि इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा मिले, वो अपने मैथ प्रॉब्लम इतना ही लिखना है और इस व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप करना है। एक अनुरोध है, फोन नहीं करेंगे क्योंकि थोड़ा व्यस्त रहता हूं, तो जिससे चलते क्या हो सकता है मैं आपको फोन को ना उठाऊं तो आपको बुरा लगेगा। और साथ ही साथ मेरे को केवल वो वीडियोज ही भेजना है जिस वीडियो को देखने के बाद उसके बाद अगर कोई आपके जेहन में सवाल उठता है तो उस पे आप मुझसे चाहें तो चर्चा भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज विदा दीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल बटन अवश्य दबाएं और दोस्तों को अवश्य शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।